आज हम बात करने वाले हैं एक यू टाइप ड्रेन जो कि हम एस्टिमेट बनाने वाले हैं और जिसको भी कोई प्रॉब्लम हो या किसी से रिलेटेड कुछ भी एस्टिमेट बनवाना हो तो आप प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। और जो लोग नए हैं इस चैनल पर वो सब्सक्राइब कर लें और नई नई वीडियो अब आने वाली हैं। देखने को आपको नए नए एस्टिमेट मिलेंगे, किस तरीके से हम बनाते हैं, क्वांटिटी कैसे निकाली जाती है। तो लेट्स स्टार्टेड, हम स्टार्ट करते हैं अब अपना एक जो हम एस्टिमेट बनाते हैं उसको एक्सेल में बनाया जाता है। उस एक्सेल बनाने के लिए हम जैसे आप स्क्रीन पर देख रहे होगे, ये यहाँ पर एक फ़ाइल है, हम इस फाइल को ओपन करते हैं। ओपन होने के बाद ये एक फ्रंट पेज आता है एस्टिमेट का, जो सबसे ऊपर लिखा हुआ है gram panchayat विकास योजना। जो हम ये एस्टिमेट बना रहे हैं वो gram panchayat में बनने जो विकास के लिए काम कराए जाते हैं उससे रिलेटेड एस्टिमेट को आज हम देखेंगे। जो योजना होती है वो जीपीडीपी कहलाई जाती है और ये विस्तृत प्राकलन है। योजना का नाम हम जो भी आपकी योजना का नाम होगा, जैसे पंद्रहवां वित्त आयोग, पंचम वित्त आयोग, वो डाला जाएगा और gram panchayat का नाम यहाँ लिख दिया जाएगा और विकास खंड जो भी आपका विकास खंड होगा वो और जिला का नाम, जैसे यहाँ पर बुलंदशहर है, वो डाल दिया जाएगा। उसके बाद कार्य का नाम ग्राम जो भी होगा एंड उसमें किसके घर से किसके घर तक नाला निर्माण कार्य है, ऐसे मेंशन कर दिया जाएगा। और नाली की लंबाई जैसे कि हमने यहाँ सौ मीटर दिखा रखी है, सौ मीटर यहाँ लिख देंगे, जितनी भी होगी वो आप लिख देना। और वर्ष हम लिख देंगे दो हज़ार बाईस से दो हज़ार तेईस तक, ठीक है। उसके बाद ग्राम प्रधान के यहाँ सिग्नेचर होंगे, यहाँ नाम लिखा जाएगा और ग्राम सचिव जो सेक्रेटरी होता है गांव का वो यहाँ लिख दिया जाएगा। उसके बाद सहायक विकास अधिकारी का नाम यहाँ लिख दिया जाएगा, उसके सिग्नेचर हो जाएंगे। अवर अभियंता जो Junior Engineer होता है उसका नाम लिख के उसके बाद साइड में है यहाँ पर सिग्नेचर हो जाएंगे। उसके बाद <clears throat> हम आते हैं डिटेल मेज़रमेंट पर। डिटेल मेज़रमेंट का जैसे कि आप फॉर्मेट देख रहे हो, ये मैंने एक्सेल शीट पर तैयार किया हुआ है पहले से ही। उसके बाद मैं एक डिटेल वीडियो बनाऊंगा आगे कि ये फॉर्मेट किस तरीके से तैयार रेडी किया जाता है। ये अभी फ़िलहाल मैं आप लोगों को ये दिखा रहा हूँ कि किस तरीके से कितनी लंबाई में कितनी कॉस्ट आती है एक यू टाइप नाली की या ड्रेन की, ठीक है। तो ये जैसा कि ये फॉर्मेट देख रहे हो, इसके सबसे ऊपर पहले डिटेल ऑफ मेज़रमेंट लिखा हुआ, उसके बाद कार्य का नाम है। ये फॉर्मेट यहाँ से स्टार्ट होता है, सीरियल नंबर, आइटम वर्क, और ये यूनिट है इस लाइन इस कॉलम में, और ये नंबर है, ये लेंथ है, ये विड्थ है, और ये डेप्थ एंड हाइट, ये क्वांटिटी आ जाती है, यहाँ रेट है और यहाँ अमाउंट है, ठीक है। उसके बाद हमारा सबसे पहले क्या आइटम होता है, सबसे पहले हमारा होता है कि जो खुदाई करनी होती है, एक्सकेवेशन किया जाता है पहले नाली का, कितनी लंबाई में, कितनी चौड़ाई में, उसके बाद और कितनी गहराई में।
तो सबसे पहले हमने एक्सकेवेशन कर लिया, उसके बाद हम उसके अंदर डालेंगे एक छः बारह का मिक्सचर, जो ब्रिक ब्लास्ट के साथ भी हो सकता है, स्टोन ब्लास्ट के साथ भी हो सकता है। तो हम उसको बेस तैयार कर लेंगे जितन जो भी स्लोप होगा अकॉर्डिंग टू साइड, ठीक है। उसके बाद हम करेंगे वहाँ चिनाई, जो एक चार के रेशों में सीमेंट कोरसेंट के साथ चिनाई की जाएगी, जितनी लंबाई में होगी, ठीक है। मैं अभी बताऊंगा कि किस तरीके से इसमें होगा। फिर उसके बाद हम दोनों दीवारों पे प्लास्टर कर देंगे। प्लास्टर जैसे कि आप इमेज में, मैं आपको अभी दिखा देता हूँ। जैसे ये इमेज में पहले यहाँ एक्सकेवेशन कर दिया, फिर उसके बाद ये रेडी है ड्रेन, जो कि अंदर यहाँ इस दीवार पे हमने यहाँ और यहाँ अंदर अंदर यहाँ प्लास्टर कर दिया, प्लास्टर का आइटम आ गया। फिर उसके बाद यहाँ टॉप पे हम डीपीसी देते हैं, जो ये टू इंटू यहाँ पर क्या आएगी, लंबाई आएगी किसकी, नाली की, और उसके बाद जो चौड़ाई है उस चौड़ाई की आ जाएगी यहाँ पर point point zero two five, ये क्या एक इंची कहते हैं मीटर में, इसको इस तरीके से लिखते हैं, जो कि मैं आपको दिखाता हूँ। ये दीवारों पे ये डीपीसी डली हुई है, जो टेक्निकल होगा वो इस चीज़ को समझ लेगा। और उसके बाद then ये आपको यहाँ पर लंबाई आएगी, जो बेड होगा नाली का बेड जिसमें पानी पानी बहेगा, उसको उस वहाँ पर हम उसकी चौड़ाई में, मैं अभी ऊपर दिखाऊंगा कि कितनी चौड़ाई में दी जाएगी। जैसे कि मैं आपको इमेज में दिखा रहा हूँ, यहाँ पर ये है बेड, ये बेड में यहाँ पर हमें दो इंची की पीसीसी डालनी है। अब स्टार्ट करते हैं हम उसकी फॉर्मेट को कैसे तैयार किया जाता है, ठीक है। उसके बाद जैसा आपको यहाँ साइड में देख रहे हो कि ये है लंबाई, यहाँ नाली की चौड़ाई है पूरी, यहाँ दीवार की चौड़ाई है और यहाँ बेड की चौड़ाई है, यहाँ डालेंगे हम। उसके बाद वॉल जो दीवार की हाइट है वो हाइट लेंगे। उसके बाद बेस, बेस जो है, जो एक छः बारह का हम बेस लेंगे उसकी हाइट कितनी रखनी है, ठीक है। उसके बाद जैसे कि हमने सपोज़ करा हंड्रेड मीटर, मतलब सौ मीटर की नाली बनानी है हमें, और उसकी चौड़ाई है मतलब दोनों दीवारों की चौड़ाई और बीच का जो बेस है जहाँ पानी बहेगा उसकी चौड़ाई को मिला के पूरी चौड़ाई है पॉइंट सेवन सिक्स, ठीक है। ये हमने इसमें फिल कर दिया। उसके बाद दीवार की चौड़ाई हमें नौ इंची लेनी है, तो नौ इंची को मीटर में पॉइंट टू थ्री लिखते हैं। और फिर उसके बाद बेड की चौड़ाई जो हमें लेनी है, अंदर अंदर जो बेड की चौड़ाई होगी, जो कि मैं आपको उसमें दिखा देता हूँ, ये, ये यहाँ से यहाँ तक की चौड़ाई, ये इसको फिल करेंगे हम यहाँ पर पॉइंट थ्री, मतलब एक फिट। उसके बाद वॉल की हाइट, जो ये वॉल की हाइट है यहाँ पर ये वाली, ये, ये इसमें कितने रद्दे लगाएं उसको हम हाइट को, जैसे कि हमने छः रद्दे लगाएं तो छः रद्दों की हाइट पॉइंट फोर फाइव होती है, ठीक है। उसके बाद बेस, बेस जो हम नीचे का कच्चा रोड़ा डालेंगे ये पक्का रोड़ा डालेंगे, उसके कितने इंची डालेंगे, तो जैसे चार इंची डालेंगे तो पॉइंट वन मीटर आ जाएगी, ठीक है। ये हम फिल कर देंगे ऑटोमेटिक अपना आप ये खुद ये देखो यहाँ पर हंड्रेड मीटर आ गया, यहाँ पर क्या आ गया, ये खुदाई हो गई, यहाँ इसकी क्वांटिटी आ गई, यहाँ रेट लग के उसका अमाउंट आ गया। ये ऑटोमेटिक फिल हो जाएगा और ये आपका एस्टिमेट तैयार हो जाएगा। फिर हम एस ओ सी पे जाएंगे, समरी ऑफ कॉस्ट में ये ऑटोमेटिक देखो एस्टिमेटेड कॉस्ट यहाँ पर आ गई। उसके बाद अठारह परसेंट जी एस टी लगा देंगे और ये ग्रांड टोटल आ जाएगा दो लाख आठ हज़ार पाँच सौ पाँच रुपये का। इस तरीके से हम एस्टिमेट बनाते हैं। ये बिल ऑफ क्वांटिटी है, बिल ऑफ क्वांटिटी जो कि यहाँ पर ये इतनी आ रही है, देख सकते हो। और यहाँ हमने शीट इसको नाम नहीं दिया, यहाँ पर हमने ये इसकी इमेज रख रखी है। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाना और आगे देखते रहिए नई नई वीडियो।